जय हिंद साथियों, आज की इस वीडियो हम बात करेंगे army air defence college Golabandha से आप सभी के लिए फायरमैन के पदों पर नई भर्ती आ चुकी है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो हम बात करेंगे इसकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में, साथ ही डिटेल में जानेंगे कि आप सभी को इस भर्ती का ऑफलाइन फॉर्म कैसे फिलअप करना होगा। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी के जो एप्लीकेशन फॉर्म है 22 अक्टूबर 2023 से आप सभी के एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और आप सभी यहाँ पर 11 दिसंबर 2023 तक आवेदन कर पाएंगे। यहाँ पर आप सभी किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, किसी भी कैटेगरी की यहाँ पर बिल्कुल भी एप्लीकेशन फ़ीस नहीं रखी गई है। आप सभी यहाँ पर निःशुल्क आवेदन कर सकते हैं। साथ ही फ्रेंड्स, आप सभी यहाँ पर 18 से 27 साल तक आवेदन कर पाएंगे और जो आपकी एज की काउंटिंग होगी वो आपकी 11 दिसंबर 2023 से रहने वाली है। यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी बात करेंगे आपकी वैकेंसी की डिटेल को लेकर, तो आपके यहाँ पर फायरमैन की आप सभी के यहाँ पर 15 पोस्ट आप सभी के रहने वाली है। आपके यहाँ पर फायरमैन पोस्ट रहने वाली है, जिसमें फ्रेंड्स आपके जनरल की सात हैं, ओबीसी की चार हैं, एससी की दो हैं, एसटी की एक और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की यहाँ पर एक पोस्ट रहने वाली है। केवल यहाँ पर हाई स्कूल पास स्टूडेंट आवेदन कर सकते हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स बात करेंगे आपके फिजिकल डिटेल्स को लेकर, तो आपकी हाइट एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर रहनी चाहिए, चेस्ट इक्यासी पॉइंट पाँच सेंटीमीटर है और आपका वेट 50 किलोग्राम रहना चाहिए। ये फ्रेंड्स आपका सेंडिंग एड्रेस रहने वाला है। इस एड्रेस पर आप सभी को अपने एप्लीकेशन फॉर्म को ऑर्डिनरी पोस्ट यानी साधारण डाक के माध्यम से सेंड करना होगा। साथ ही फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जानकारी दी गई है आपके डॉक्यूमेंट के बारे में कि आप सभी को कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की आवश्यकता रहने वाली है। यहाँ पर आपको अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट यानी कि आपको अपनी टेंथ की marksheet, caste certificate, one passport size photo, domicile certificate, Aadhaar card, character certificate. देखिए जो आपका एक करेक्टर सर्टिफिकेट है ये आप जितने भी आपके ग्रुप बी और ग्रुप सी के आपके गवर्नमेंट कर्मचारी होते हैं उनसे आप सभी बनवा सकते हैं। इसके अलावा एक एनवलप की आवश्यकता रहने वाली जिस पर आपको बयालीस रुपये का डाक टिकट लगाना होगा। इनके बारे में मैं आपको डिटेल में जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। साथ ही फ्रेंड डिटेल जानकारी के लिए आप सभी यहां से ऑफिशियल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। यहां से आप सभी ऑफलाइन फॉर्म पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। फ्रेंड्स आपको लिंक वीडियो के कमेंट बॉक्स में प्रोवाइड करा दिया गया है, जहां से आप सभी इस भर्ती के बारे में डिटेल में जानकारी चेकआउट कर पाएंगे। अब चलिए जान लेते हैं कि आप सभी को इस भर्ती का ऑफलाइन फॉर्म कैसे फिलअप करना होगा। देखिए फ्रेंड, जैसे आप सभी इस भर्ती का ऑफलाइन फॉर्म पीडीएफ डाउनलोड कर लेते हैं तो आप सभी को इस प्रकार का पीडीएफ देखने को मिल जाएगा।
आप सभी का यहाँ पर टोटल आप सभी का दो पेज का ही यहाँ पर आपको पीडीएफ देखने को मिलने वाला है। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी को क्या करना है, सबसे पहले आप सभी को अपने यहाँ पर एक जो पासपोर्ट साइज फ़ोटो है वो आप सभी को यहाँ पर चिपकाना होगा। और देखिए फ्रेंड्स, आपको उसको सेल्फ अटेस्टेड खुद से नहीं करना, उसको आपको गेस्टेड ऑफिसर से आप सभी को सेल्फ अटेस्टेड करवाना होगा। यानी कि आप इसको करा सकते हैं अपने किसी भी, आप सभी आपके वहाँ पर जो भी आसपास कोई भी कॉलेज है तो वहाँ के आप प्रिंसिपल से करा सकते हैं, या आप अपने कोई भी आपके आसपास कोई लगा हुआ है गवर्नमेंट नौकरी में तो आप उनसे भी यहाँ पर इसको, आप सभी यहाँ पर इसको सेल्फ अटेस्टेड अपने फ़ोटो, फ़ोटो को करा सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, आप सभी को अपने यहाँ पर आप सभी अपने फॉर्म को किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, आप सभी को यहाँ पर पोस्ट के बारे में जानकारी देनी होगी। आपके यहाँ पर एक ही पोस्ट रहने वाली है फायरमैन की, तो आप सभी यहाँ पर फायरमैन लिख देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स, आपको अपने यहाँ पर कैटेगरी के बारे में जानकारी देनी है कि आप सभी अपने कैटेगरी से किस कैटेगरी से फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं। इसके बाद आप किस कास्ट से अप्लाई कर रहे हैं, आप सभी को अपनी कास्ट के बारे में यहाँ पर जानकारी दे देनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स, आपका नाम क्या है, आप सभी अपना यहाँ पर नाम मेंशन करेंगे। इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर जेंडर के बारे में आप सभी को जानकारी दे देनी होगी। इसके बाद आपका फादर नेम क्या है, आप सभी अपने यहाँ पर फादर नेम आप सभी यहाँ पर मेंशन करेंगे। इसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ क्या है, आपको सबसे पहले दिन में, उसके बाद मंथ में, उसके बाद ईयर में आप सभी को अपने यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ मेंशन कर देनी होगी। इसके बाद देखिए फ्रेंड, जो आपकी फॉर्म को अप्लाई करने की लास्ट डेट है 11 दिसंबर 2023, उस दिन से आपको अपनी एज को कैलकुलेट करना होगा कि जो आपकी एज है वो कितने ईयर और कितने मंथ और कितने दिन की हो रही है, और कैलकुलेट करने के बाद आप सभी यहाँ पर लिख देंगे। इसे आप यहाँ पर फ्रेंड्स एज कैलकुलेटर के माध्यम से आप सभी कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स, आप सभी को क्या करना है, यहाँ पर नेशनलिटी में आपको यहाँ पर लिख देना इंडियन, आप सभी को लिख देना होगा। इसके बाद इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, आपको अपने यहाँ पर रिलीजन के बारे में जानकारी देनी होगी, यानी जो भी आपका धर्म है आप सभी अपने धर्म के बारे में जानकारी देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स, आपके यहाँ पर मैरिटल स्टेटस क्या है, आपको अपने मैरिटल स्टेटस के जस्ट ऊपर आपको राइट टिक का चिन्ह लगा देना होगा। यदि आप मैरिड हैं तो मैरिड के ऊपर लगा देंगे, वरना आपको अनमैरिड के ऊपर लगा देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, आप सभी को जानकारी देनी होगी अपनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में। तो जो भी आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन है उसके बारे में आप सभी जानकारी दे देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स, आपसे यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। देखिए फ्रेंड्स, आपके पास यदि फायरमैन पोस्ट से रिलेटेड आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस है तो उसके बारे में आप सभी जानकारी देंगे, वरना आप सभी इसको रिक्त छोड़ देंगे। इसके बाद आप सभी को यहाँ पर जानकारी देनी होगी अपने करस्पॉन्डेंस एड्रेस के बारे में, नहीं कि सबसे पहले आपको अपने यहाँ पर गांव का नाम, जो भी आपके गांव का नाम है आप सभी अपने गांव का नाम मेंशन करेंगे या सिटी का नाम मेंशन करेंगे। इसके बाद आपका पोस्ट ऑफिस क्या है, इसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, आप सभी अपने यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट के बारे में जानकारी दे देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको जानकारी देनी होगी आपको अपने स्टेट के बारे में, जो भी आपका स्टेट है आप सभी अपने स्टेट के बारे में जानकारी देंगे। इसके बाद आपके एरिया का पिन कोड क्या है उसके बारे में आप सभी जानकारी दे देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को अपने यहाँ पर जो टेन डिजिट का एक मोबाइल नंबर है वो भी आप सभी को लिख देना है। इसके बाद देखिए यदि आपके करस्पॉन्डेंस एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो आपने जो उपयुक्त एड्रेस आपने फिलअप किया उसी एड्रेस को सेम आप सभी यहाँ पर फिलअप कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपका पोस्ट ऑफिस क्या है, आप सभी को अपने पोस्ट ऑफिस के बारे में जानकारी देनी होगी। इसके बाद आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, आप सभी अपने डिस्ट्रिक्ट के बारे में जानकारी देंगे। इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर स्टेट के बारे में जानकारी देनी होगी। इसके बाद आपके एरिया का पिन कोड क्या है, आप सभी अपने एरिया का पिन कोड यहाँ पर मेंशन कर देंगे। देखिए फ्रेंड्स इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर एक टेन डिजिट का मोबाइल नंबर आप सभी को यहाँ पर मेंशन कर देना है। इसके बाद फ्रेंड्स यदि आपने कभी भी पब्लिक सर्विस कमीशन या किसी भी रिक्रूटमेंट बोर्ड में आपने एग्ज़ाम दिया है, यदि आपका सिलेक्शन हुआ है तो आप उसके बारे में जानकारी देंगे। यदि आप वहाँ से डिस्क्वालीफाई हुए तो आप उसके बारे में यहाँ पर जानकारी दे देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपके ऊपर कोई भी क्रिमिनल केसेज आपके ऊपर हुआ है तो आप कभी कोर्ट में कॉन्विक्टेड हुए तो उसके बारे में यहाँ पर जानकारी देंगे, वरना आप सभी इन कॉलम को रिक्त छोड़ देंगे। यदि आ, यदि आपका कोई भी रिलेटिव आपका Army Air Defence College में आप सभी का वर्क कर रहा है तो उसके बारे में यहाँ पर जानकारी देंगे, वरना आप सभी इसको भी रिक्त छोड़ देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को अपने यहाँ पर नाम आप सभी को मेंशन करना है। इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर सिग्नेचर कर देने होंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको फिर से आप सभी को अपने यहाँ पर नाम आप सभी को मेंशन करना है। इसके बाद आप सभी अपने फॉर्म को कहाँ से अप्लाई कर रहे हो, यानी कि आप सभी को अपने गांव या सिटी का नाम। इसके बाद फ्रेंड्स आपको आज की डेट यहाँ पर डाल देनी होगी। देखिए फ्रेंड्स आप सभी यहाँ पर डेट डाल देंगे। आप सभी को यहाँ पर जो डेट डालनी है वो आप सभी को आप सभी को आज की डेट डाल देनी होगी। यदि आप फॉर्म को अपने को आज भेजेंगे तो आप आज की डेट डाल देंगे। यदि आप सभी अपने फॉर्म को कल भेजने वाले हो तो आप सभी को यहाँ पर कल की डेट डाल देनी होगी। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी आ जाएंगे देखिए दूसरे पेज में। यहाँ पर फ्रेंड्स आपको सबसे पहले क्या करना है, आप सभी को अपने यहाँ पर एक पासपोर्ट साइज फोटो आप सभी को चिपका देना है और उसको सेल्फ अटेस्टेड कर देना है, यानी कि आप सभी को उस पर अपने सिग्नेचर कर देने होंगे। देखिए खुद से आपको अपना सेल्फ अटेस्टेड नहीं कराना है। देखिए जो आपने फर्स्ट वाला जो आपने यहाँ पर फोटो चिपकाया था उसको भी आपको गेस्टेड ऑफिसर के ही द्वारा सेल्फ अटेस्टेड करवाना है। गेस्टेड ऑफिसर में आपके कौन-कौन से आप सभी के जितने भी सरकारी जो कर्मचारी होते हैं उनको आपका गेस्टेड ऑफिसर कहते हैं। जो आपके ग्रुप बी और ग्रुप सी के आपके कर्मचारी होते हैं तो उनसे आप सभी को यहाँ पर सेल्फ अटेस्टेड करा लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको फिर से वही जो आपने उपयुक्त तो जानकारी फिलअप की है उसी को आप सभी यहाँ पर जानकारी देंगे कि आप सभी अपने फॉर्म को किस पोस्ट के लिए अप्लाई करें, उस पोस्ट का नाम।
इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर आप सभी को अपने टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग आप सभी को अपना नाम, इसके बाद आप सभी को अपने यहाँ पर फादर नेम आप सभी को यहाँ पर मेंशन कर देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को अपने यहाँ पर जो एड्रेस है, कम्युनिकेशन एड्रेस यानी कि आपको अपने गांव या सिटी का नाम, post office, district, state, pin code with mobile number के साथ में जो आपने यहाँ पर मेंशन किया है सेम आप सभी यहाँ पर मेंशन कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को अपने यहाँ पर जो टेन डिजिट का मोबाइल नंबर है वो आप सभी को यहाँ पर मेंशन करना है। इसके बाद आप सभी अपने एरिया का पिन कोड है यहाँ पर आप सभी लिख देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को अपने यहाँ पर सिग्नेचर कर देने। इसके बाद देखिए जो आपका ये रहने वाला है नीचे वाला, ये आपका ऑफिस यूज के लिए रहने वाला है, ये आपको फिलअप नहीं करना है, ये आपको रिक्त ही छोड़ देना होगा। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आपका दो पेज का ये आपका फॉर्म था जो अभी आपका कंप्लीट फिलअप हो चुका है। अभी देखिए आप सभी को क्या करना है, आप सभी को अपने बुक सेलर यानी कि आप सभी को अपने पुस्तक भंडार के पास जाना होगा और आप सभी को वहाँ से दो लिफाफे खरीद लेने होंगे। एक लिफाफा आपका जो रहना चाहिए वो आपका छोटे वाला रहना चाहिए जो आपको तीन रुपये का मिल जाएगा, और एक आपका बड़ा वाला लिफाफा आपको खरीद लेना है जो आपको चार रुपये का मिल जाएगा। अभी देखिए फ्रेंड्स मैं आप सभी को बताने वाला हूँ कि आपको इन लिफाफों को कैसे फिलअप करना होगा। देखिए फ्रेंड्स आप सभी को क्या करना है, देखिए मैं आपको सबसे पहले छोटे वाले लिफाफे के बारे में बताना चाहूँगा। फ्रेंड्स मान के चलिए ये आपका छोटा वाला लिफाफा रहने वाला है। देखिए फ्रेंड्स आप सभी को इस पर क्या करना है, आपको सबसे पहले यहाँ पर लिखना होगा फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर टू लिखना है और इसके बाद आप सभी को कॉमा लगा देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको अपना एड्रेस यहाँ पर मेंशन करना है। देखिए सबसे पहले आपको अपना नाम, फादर नेम, आपको अपने विलेज या सिटी का नाम, पोस्ट ऑफिस, डिस्ट्रिक्ट, स्टेट और पिन कोड और एक मोबाइल नंबर है आप सभी को यहाँ पर अपना लिख देना होगा। टू और कॉमा लगाने के बाद आपको यहाँ पर लिख देना होगा। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपको इसी छोटे वाले लिफाफे पर आप सभी को बयालीस रुपये का डाक टिकट लगाना है, जो आपको डाक टिकट मिलेगा। जब भी आप अपने फॉर्म को सेंड करने जाएंगे तो आपको वहाँ से डाक टिकट आपको खरीद लेने हैं। देखिए यदि आपको बयालीस रुपये का डाक टिकट आपको एक नहीं मिलेगा, आप पैंतालीस रुपये का लगा देंगे या चालीस रुपये का लगा देंगे, उससे कोई दिक्कत नहीं रहने वाली है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपको इसको खाली ही भेजना है, छोटे वाले लिफाफे में आपको कुछ भी रखकर नहीं भेजना होगा। अभी मैं आप सभी को बताने वाला हूं जो आपका मुख्य लिफाफा रहेगा, जो आपका बड़ा वाला लिफाफा रहने वाला है, उसको आप सभी को कैसे फिलअप करना होगा। देखिए फ्रेंड्स आप सभी को क्या करना है, सबसे ऊपर आपको टॉप में आपको लिखना होगा application for the post of, यानी आप सभी अपने फॉर्म को किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं। जो आपके पर पोस्ट है वो फ्रेंड्स आपके पर फायरमैन की रहने वाली है, तो आप सभी यहाँ पर फायरमैन लिख देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी किस कैटेगरी से अपने फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, general, OBC, EWS, SC, ST, उस कैटेगरी के बारे में यहाँ पर जानकारी दे देंगे।
इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को यहाँ पर जानकारी देने की आपको क्या करना है, साइड में आपको फ्रॉम लिखना है, कॉमा लगाना है और यहाँ पर आपको अपना फिर से अपना एड्रेस, आपको अपना नाम, father name, village, post, district, state और पिन कोड है आप सभी को यहाँ पर फिर से लिख देना होगा। इसके बाद आपको साइड में क्या करना है, साइड में आपको टू लिखना है और कॉमा लगाना होगा। और आप सभी को फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका सेंडिंग एड्रेस है, देखिए सेंडिंग एड्रेस मैंने आप सभी को वीडियो के कमेंट बॉक्स में वेबसाइट का लिंक दे दिया है, वहाँ से आप सभी सेंडिंग एड्रेस को चेकआउट कर सकते हैं। वैसे मैं आप सभी को दिखाना चाहूँगा, मैंने एप्लीकेशन फॉर्म पर भी आपका सेंडिंग एड्रेस यहाँ पर टाइप कर दिया था। Commandant army air defence college Golabanda PO Ganjam district Orissa छिहत्तर दस पाँच दो आपका ये यहाँ पर पिन कोड रहने वाला है। इस पिन कोड को आप सभी यहाँ पर लिख देंगे। इस पिन कोड को यानी कि इस कंप्लीट एड्रेस को विद पिन कोड के साथ में टू लिखने के बाद कॉमा लगाने के बाद आप सभी को यहाँ पर लिख देना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप सभी को क्या करना है, अपनी टेंथ की मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी करवा लेनी है और आपको अपनी ट्वेल्थ की मार्कशीट की फ़ोटोकॉपी करवा लेनी है। जाति आप सभी को यहाँ पर निवास की और आपको एक करेक्टर सर्टिफिकेट भी बनवा लेना होगा जो आप अपने गांव के सरपंच यानी प्रधान से बनवा सकते हैं या जिस भी अधिकारी से आप सभी यहाँ पर जो अपने फ़ोटो हैं वो आप सभी अटेस्टेड करा रहे हो उनसे भी आप सभी यहाँ पर करेक्टर सर्टिफिकेट या आप सभी चरित्र प्रमाण पत्र बनवा सकते हैं। फ्रेंड्स यही आपके इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट हैं। सभी डॉक्यूमेंट आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी और करा लेंगे और सभी डॉक्यूमेंट को फ़ोटोकॉपी कराने के बाद अपने सिग्नेचर कर देंगे और सभी डॉक्यूमेंट को इस बड़े वाले लिफाफे के अंदर रखेंगे और जो आपका दो पेज का फॉर्म है उसको भी आप सभी को इसके अंदर रख देना है, छोटे वाले लिफाफे को भी आप सभी को इसके अंदर रख देना है। इसके बाद आप सभी को क्या करना होगा, आप सभी को अपने पोस्ट ऑफिस में जाना होगा और इस एप्लीकेशन फॉर्म को रजिस्टर्ड या स्पीड पोस्ट के माध्यम से आपको सेंड नहीं करना है, वरना आप सभी का जो फॉर्म है वो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। आपको ऑर्डिनरी पोस्ट यानी साधारण डाक के माध्यम से सेंड कर देना होगा। साधारण डाक के माध्यम से कैसे सेंड किया जाता है मैं आप सभी को बताना चाहूँगा। आप सभी को पोस्ट ऑफिस में जाना है और वहाँ पर आपको जाने के बाद आप सभी को वहाँ पर साठ रुपये के यानी आपको सिक्सटी रुपीज़ के डाक टिकट खरीद लेने हैं। बयालीस रुपये का डाक टिकट आपको यहाँ पर लगा देना है और अठारह रुपये का आपको यहाँ पर बड़े वाले लिफाफे पर आप सभी को लगा देना होगा। इसके बाद इसको आपको डाल देना है या तो पोस्ट ऑफिस में दे देना है, यदि आप वहाँ पर पोस्ट ऑफिस में बॉक्स होता है उसमें डाल देंगे और ये डाकिया अपने आप आप सभी के एप्लीकेशन फॉर्म को एड्रेस पर पहुँचा देगा। आशा करूँगा कि आपको समझ आ चुका होगा कि आप सभी को army air defence college fireman post का ऑफलाइन फॉर्म कैसे फिलअप करना है।
Yeah.